हलो दोस्तो हम सभी money earn करना चाहते हैं और यह money जो है एक simple mobile में कुछ app download करके हम उसमें registration करके earn कर सकते हैं तो इस वीडियो द्वारा मैं आपको बताऊंगो कि कैसे हम अपने Gmail account पे Admob को registration कर सकते हैं और कैसे फिर Admob account को हम Google AdSense से link कर सकते हैं और इन दोनों account से इन दोनों application से हम monthly जो है एक बहुत अच्छी income जो है earn कर सकते हैं अब आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा और अपने screen पर बने well icon button को प्रेस जरूर कर दीदेगा जिससे जब भी कोई हम अपना नया video बनाएंगे तो आपके पास notification सबसे पहले आएगा मैं लॉग इन करूँगा सबसे पहले हमें अपने अकाउंट पर लॉग इन करना इसके गाद यहाँ पर सर्च करना है गूगल पर एड मॉब A-D-M-O-B एड मॉब जैसा कि आप लोग देश सकते हैं गूगल एड मॉब खुल गया और यह साइन अप मांग रहा है अगर यह साइन अप की स्क्रीन नहीं कुली है तो आप गूगल एड मॉब पर जाके साइन अप पर प्रेस करेंगे तो यह एप्लिकेशन वाम आ जाएगा यहां पर आपको अपनी कंट्री डालने है जैसे मैं अपनी कंट्री इंडिया डालजू अप पर आपको अपना टाइम जोन जैसे इंडिया का टाइम जोन है यह और करन्सी युएश डॉलर और यह एग्रिमेंट आप टिक करके क्रियेटेड मॉब अकाउंट में जा आपको क्लिक करना है इस सब पर यस करके आपको प्रोसीड करना है यहां पर गैट स्टार्टिड और है व्यू प्रविश्ट यूर एप ऑन गूगल प्ले और एप स्टोर हम तो अनिंग बना रहे हैं तो इसलिए हम नो करेंगे और यहां पर अन्रोइड आप नेम फॉर एग्जाम्पल कुछ भी जैसे मैं यहां पर बन दे रहा हूं और एड और यहां पर हम एंड उनिट को क्रियेट करेंगे बैनर एड यूनिट हमें क्रियेट करना है इसलिए यहां पर सेलेक्ट और एड नेम कुछ भी दे सकते हैं जैसे मैं यहां पर बन दे रहा हूं और created बस ऐसे ही इस पर done पर आपको दबाना है ऐसी यहां पर आप देखेंगे home पर आना है home पर देखेंगे तो आपको यहां पर जैसे कि अब हम home पर आ चुके हैं तो आपको ऐसी इसी तरह से 12 या 14 एड़ यूनिट बनाने होंगे तो यहां पर आप एप्स पर क्लिक करना है आपको और यहां पर एड़ एप ऐसी नो करके इस जैसे इस आपका नाम टू दे दीजे एग्जामपल के लि यूनिट का नाम भी टू दे दो और एग्जामपल और क्रियेट एड़ यूनिट पर क्लिक कर दो और डन ऐसी होम पर जाओ या फिर वहीं से आपको इसी तरीके से यहां पर 14 गन्ना है और यह अग hitag hold.com ्ट्रयगं ड्रउंग मॉब्ले लिध इन वडर रहा यहां पर आपको पहले Log-In पर क्लिक करना है और यहां से क्लिक हेर फ़र दी क्लासिक प्लेटफॉर्म पे क्लिक करना है एक बार हमारा एक लासिक प्लेटफॉर्म पे रीडारेक्ट हो जाएगा तो आप वहां से लॉग इन कर लेना या फिर डारेक्ट आप गूगल अकाउंट से लॉग इन कर सकते हैं और य यह टैब में बंद कर दूंगा यहाँ अब ऊपनी आप फाइल को एड़ करना है यह फाइल में डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूआ उसकी link. आप आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना और अब हमें अपना अगर यहाँ पे एड करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे करके इसको उपन करेंगे और ओके यह जैसे मेरी फाइल अब आप पे अपलोड हो चुकी है अभी आटोमेटिक में को इस स्क्रीन पर ले आएगा तो मैं को यहां पर कुछ भी नहीं करना बस एड्मॉब बैनर बन पर गए यहां पर एक्जामपल के लिए कुछ भी एड्यून यहां पर एड्यूनिट पर क्लिक करो यह एड्यूनिट आपकी यहां पर क्लिक करो यह है आपकी एड्यूनिट इस कोड को कॉपी करो यहां से कॉपी और यह जो बैनर बन है यहां पर वो कोड यह सब अटाके अपना कोड पेस्ट कर दो ठीक है यह मैंने अपना कोड यहां पर पेस्ट कर दिया ऐसी बैनर टूप जाना यहां पे कुछ एग्जामपल के लिए यह कोड दिया होगा पर हमें यहां पर अपना कोड लगाना है तो अब हम यहां एड मॉप पर आएंगे यह बंद करेंगे जो हमारी दूसरी आड यूनि पर क्लिक किया एड़ यूनिट टू पर हमने क्लिक किया और यह एड़ यूनिट का हमने कोड फिर से कॉपी कर लिया और इस वाले पर डिफॉल्ट कोड को हटा के अपना कोड पेस्ट कर दिया ऐसी आपको देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 और 10 11 12 13 14 9 मदलब यह 14 एड़ यूनिट्स है यह आप अपने 14 एड़ यूनिट 14 एड़ कोड यहां पर बस एड़ करना है आपको और उसके बाद यहां पर एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है और यहां पर एप पर क्लिक कर देना है सेब डॉट एपी के फाइल तो मैं कम्प्यूटर ट्वयकर क्वावब यहां कि भीश दो एड़ यहां जड़ लगको यहां कि इक है फ़्र बार करने करने। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मेरा एप अपने आप ही डाउनलोड होना शुरू हो गया है इस एप को बस आपको अपने आप मॉबाइल में डाल के इंस्टॉल करना है तो अब यह हमारा पहला स्टैप और सबसे में स्टैप पूरा अच्छे से कंप्लीट हो गया है अब यह सब आप बंद कर सकते हैं एड मॉब और यह सब अगर आपने सक्सेस्फूली सब कुछ सही कर दिया और अप भी डाउनलोड हो गया है तो अब आपको खोलना है गूगल और गूगल पर लिखना है एड सेंस और यह पहली लिंक खोलने है और यहाँ पे साइन इन यह आपको उसी अकाउंट से साइन इन करना है जिससे आपने अपना एड मॉब को साइन इन किया था अब अब लाव आपने जिससे अपनी एड़ उनेट्स बनाई है उसी अकाउंट से इसको साइन इन करना है मेरा पहले से साइन इन है इसलिए वह अपने आप खुल गया यहाँ पर हमें पहली वार खुल एसलिए get started पर click करना है और यहां पर अपनी सारी details को आपको बनना है जैसे account type individual address address सब कुछ आपको बनने के बाद बस submit करना है अब देखिए यहां पर लिखा है we are working on setting setting you up it usually only takes less than a day but in some cases it takes bit longer मतलब आपका यह एप तभी काम करेगा जब यहां पर एड्सेंस आपको एप्रूवल दे देगा और एड्सेंस आपको एप्रूवल इस case में देगा क्योंकि आपने पहले एड्मॉप से sign up किया था तो अब आपको बस आदे या एक दिन का इंतिसार करना है उसके आद आपका यह एप अपने आप चल पड़ेगा थैंक्स वर वचिंग मैं वीडियो